Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer. International Watches Collection by Minutes to Style, Martindale Bridge, Ajmer. इस खबर की प्रस्तुत करता है एस्ट्रॉन यूनिसेक्स सैलून, कचहरी रोड, अजमेर। सैलून जो आपको देता है स्टाइल।
नमस्कार, मेरा नाम है सुशील और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. नागरिकता संशोधन कानून को लेकर पूरे देश में बवाल मचा हुआ है, साथ में एनआरसी की बातें भी की जा रही हैं। भाजपा सरकार पर आरोप लग रहा है कि सरकार CAA और NRC के माध्यम से धर्म विशेष को टारगेट करने का काम कर रही है। लेकिन विरोध के बाद भाजपा नेता कह रहे हैं कि किसी भी भारतीय नागरिक को घबराने की जरूरत नहीं है। अमित शाह खुद भी यही कह रहे हैं। खैर, देश में बिगड़ते माहौल के बीच हमने प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो से प्राप्त जानकारी पर कुछ अफवाहों को दूर करने की कोशिश की है, जिसमें आप सबकी मदद चाहिए, जिससे एक्ट पर फैल रहे अफवाहों को हम रोक सकें। इसीलिए अब इन सवालों के जवाब को अफवाहों के बाजार में पहुंचा दीजिए, जिससे हिंदुस्तान फिर से एकजुट हो जाए। क्या नागरिक संशोधन कानून भारतीयों, हिंदू, मुस्लिम किसी की भी, किसी को भी प्रभावित करता है? नहीं, इसका किसी भी भारतीय नागरिक के साथ किसी भी तरीके से कोई लेना देना नहीं है। भारतीय नागरिक भारत के संविधान द्वारा उन्हें प्रदत्त मौलिक अधिकारों का आनंद लेता है। कोई भी राज्य नागरिक संशोधन कानून को निरस्त नहीं कर सकता। नागरिक संशोधन कानून से संबंधित गलत सूचना देने वाला अभियान चलाया जा रहा है। यह कानून मुस्लिम नागरिकों सहित किसी भी भारतीय नागरिक को प्रभावित नहीं करता है। सवाल है, क्या पाकिस्तान के बलूचियों, अहमदिया और म्यांमार के रोहिंग्याओं को इस कानून के अंतर्गत रियायत नहीं दी जानी चाहिए? तो नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत नागरिकता संशोधन कानून किसी भी देश के किसी भी नागरिक को भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन करने से नहीं रोकता है। ये तमाम किसी भी भारतीय नागरिक के लिए आवेदन कर सकते हैं, बशर्ते वो नागरिकता अधिनियम 1955 से संबंधित वर्गों में प्रदत्त योग्यता को पूरा करते हो। पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, इन तीन देशों से आने वाले हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई शरणार्थियों को इससे कैसे फायदा होगा? बहुत आसान है। यदि इन तीन देशों से आए शरणार्थियों के पास पासपोर्ट, वीजा जैसे दस्तावेजों का अभाव है और वहां उनका उत्पीड़न हुआ हो, तो वह भी भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। नागरिकता संशोधन कानून ऐसे लोगों को नागरिकता का अधिकार देता है। इसके अलावा ऐसे लोगों को जटिल प्रक्रिया से मुक्ति मिलेगी और जल्द भारत की नागरिकता मिलेगी। इसके लिए भारत में एक से लेकर छह साल तक की रिहाइश की जरूरत होगी। हालांकि अन्य लोगों को भारतीय नागरिक हासिल करने के लिए 11 साल तक भारत में रहना पड़ेगा।
क्या इसका मतलब यह है कि इन तीन देशों के मुसलमानों को भारतीय नागरिकता कभी नहीं मिल सकती? नहीं, इन तीनों और अन्य सभी देशों के मुसलमान हमेशा भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं यदि वो इसके पात्र हैं। नागरिक संशोधन कानून ने किसी भी देश के किसी भी विदेशी को भारत की नागरिकता लेने से नहीं रोका है, बशर्ते कि वह कानून के तहत मौजूदा योग्यता को पूरा करे। पिछले छह वर्षों के दौरान लगभग 2830 पाकिस्तानी नागरिकों, 912 अफगानी नागरिकों और एक सौ बहत्तर बांग्लादेशी नागरिकों को भारतीय नागरिकता दी गई है। इनमें से कई लोग इन तीन देशों में बहुसंख्यक समुदाय से हैं और ये तब भी जारी रहेगी जब वे पंजीकरण या प्राकृतिकरण के लिए कानून में पहले से दी गई पात्रता शर्तों को पूरा करते हैं। 2014 में दोनों देशों के बीच सीमा समझौते के बाद बांग्लादेश के 50 से अधिक हिस्सों को भारतीय क्षेत्र में शामिल करने के बाद बहुसंख्यक समुदाय के लगभग चौदह हजार आठ सौ चौंसठ बांग्लादेशी नागरिकों को भी भारतीय नागरिकता प्रदान की गई है। क्या शरणार्थियों की देखभाल के लिए संयुक्त राष्ट्र के तहत भारत का दायित्व नहीं है? बिल्कुल है। ये शरणार्थियों की देखभाल करता है और भारत इस कानून के तहत अन्य शरणार्थियों को दूर नहीं भेज रहा है। भारत सही प्रत्येक देश के प्राकृतिकरण के अपने नियम हैं। भारत में दो लाख से अधिक श्रीलंकाई तमिल, तिब्बती और पंद्रह हजार से अधिक अफगानी, बीस से पच्चीस हजार रोहिंग्या और विदेशों से सैकड़ों अन्य शरणार्थी वर्तमान में भारत में रह रहे हैं और उम्मीद की जाती है कि किसी दिन जब वहां की स्थिति में सुधार होगा तो ये शरणार्थी अपने घर वापस लौट जाएंगे। लेकिन इन तीन देशों के हिंदुओं के मामले में ये कानून इस वास्तविकता को स्वीकार करता है कि इन तीन देशों में उत्पीड़न का माहौल कभी नहीं सुधरने वाला है। क्या इन तीन देशों से गैरकानूनी रूप से भारत आए मुस्लिम अप्रवासियों को नागरिक संशोधन के अंतर्गत वापस भेजा जाएगा? तो जवाब है बिल्कुल भी नहीं। नागरिक संशोधन कानून का किसी भी विदेशी को भारत से बाहर भेजने से कोई लेना देना नहीं है। किसी भी विदेशी नागरिक को देश से बाहर भेजने, चाहे वह किसी भी धर्म या देश का हो, उसकी प्रक्रिया फॉरेनर्स एक्ट 1946 और पासपोर्ट एक्ट 1920 के तहत की जाती है। ये दोनों कानून सभी विदेशियों, चाहे वह किसी भी देश अथवा धर्म के हों, देश में प्रवेश करने, रिहाइश, भारत में घूमने फिरने और देश से बाहर जाने की प्रक्रिया को देखते हैं। इसीलिए सामान्य निर्वासन प्रक्रिया सिर्फ गैरकानूनी रूप से भारत में रह रहे विदेशियों पर ही लागू होगी। ये पूरी तरह से सोच समझकर बनाई गई कानूनी प्रक्रिया है जो स्थानीय पुलिस अथवा प्रशासनिक प्राधिकारियों द्वारा गैर कानूनी रूप से रह रहे विदेशी नागरिकों की पहचान करने के लिए की गई जांच के बाद तैयार की गई है। इसमें इस बात का ध्यान रखा गया है कि ऐसे गैरकानूनी विदेशों, विदेशियों का जिनका दूतावास उच्चायोग ने उचित यात्रा दस्तावेज दिए हैं, ताकि जब उन्हें डिपोर्ट किया जाए तो उनके देश के अधिकारियों द्वारा उन्हें सही प्रकार से रिसीव किया जा सके। और असल में ऐसे लोगों को देश से बाहर भेजने की प्रक्रिया तभी शुरू होगी जब कोई व्यक्ति द फॉरेनर्स एक्ट 1946 के तहत विदेशी साबित होगा।
श्रीलंका के तमिलों का क्या होगा? 1964 और 1971 में प्रधानमंत्री स्तरीय करार के बाद भारत ने चार लाख इकसठ हजार तमिल लोगों को भारतीय नागरिकता प्रदान की है। वर्तमान में पिचानवे हजार तमिल लोग तमिलनाडु में रह रहे हैं और केंद्र और राज्य से अनुवृत्ति ले रहे हैं। ये लोग अपनी पात्रता पूर्ण होते ही नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। केवल इन तीन देशों की सराहना क्यों और उपरोक्त अधिसूचित संप्रदाय का केवल धार्मिक उत्पीड़न ही क्यों? नागरिक संशोधन कानून तीन पड़ोसी देशों में धार्मिक आधार पर हुए उत्पीड़न से संबंधित है, जहां संविधान एक विशिष्ट राज्य धर्म के लिए प्रदान करता है। इन तीनों देशों में अन्य धर्मों के अनुयायियों का धार्मिक उत्पीड़न किया गया है। ये कानून एक केंद्रित कानून है जो इन छह अल्पसंख्यक समुदायों के लिए एक विशेष स्थिति में एक उपाय के तौर पर कार्य करेगा।